Class one, subject science, lesson three, parts of a plant, एक पौधे के भाग, पत्ती, तना, पौधे कैसे बढ़ते हैं, फूल, जड़, फल, बीज के बारे में पढ़े। हम अपने आसपास बहुत सारे पौधे देखते हैं। पौधे अलग अलग आकार प्रकार के होते हैं। वे हमें भोजन, दवा, आश्रय, कपड़े और यहाँ तक कि वह हवा भी प्रदान करते हैं जिसमें हम सांस लेते हैं। पौधों के अलग अलग भाग होते हैं, जैसे फूल, पत्ता, तना, जड़, पत्ती। अधिकांश पौधों में पत्तियाँ होती हैं। पत्तियाँ अलग अलग आकार की होती हैं। आप किसी पौधे की पहचान उसकी पत्तियों से कर सकते हैं। अधिकांश पत्तियाँ हरे रंग की होती हैं, जैसे गुलाब का पत्ता, आम का पत्ता। फूल, ये पौधे का सबसे सुंदर भाग होता है। अधिकांश पौधों में फूल होते हैं। कुछ फूल अच्छे होते हैं, जैसे हेल्थ कॉर्नर, गुलाब, कमल, सनफ्लावर। फल, फूल फलों में बदल जाते हैं। वे विभिन्न आकार और साइज में आते हैं। हम सभी को फल खाना पसंद है, जैसे सेब, अंगूर, केले। तना तना आमतौर पर हरे और भूरे रंग का होता है। यह जमीन के ऊपर उगता है। इस पर पत्तियां, फल और फूल उगते हैं। ज्ञान बक्सा, जड़ी बूटियों के तने हरे होते हैं, पेड़ों और झाड़ियों के तने भूरे रंग के होते हैं। जड़ जड़ पौधे को अपनी जगह पर रखती है और उसे सीधा बढ़ने देती है। ये जमीन के नीचे उगते हैं। बीज बीज ही भविष्य का पौधा है। बीज से एक नया पौधा उगता है। यह आमतौर पर फल के अंदर पाया जाता है। पपीता, आम, ज्ञान बक्सा, अधिकांश फलों के अंदर बीज होते हैं। पौधे कैसे बढ़ते हैं? बीज हमें नए पौधे देते हैं। एक पौधे के रूप में विकसित होने के लिए इसे मिट्टी, पानी, हवा और सूरज की रोशनी की आवश्यकता होती है।